नमस्कार दोस्तों, आलिया को है ट्रिपल आर से बहुत ही ज़्यादा उम्मीदें। बॉलीवुड की क्वीन कही जाने वाली अभिनेत्री AliaBhatt की फिल्म फिल्मी सफ़र अपने शबाब पर है। दरअसल साल 2012 में film student of the year में अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाली आलिया ने बहुत ही कम समय में ही अपना मुकाम हासिल कर लिया है, जो अच्छे अच्छों को हासिल नहीं हो पाता है। आलिया इस समय बॉलीवुड की एक सुपरहिट एक्ट्रेस में गिनी जाती हैं। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि उनके पास प्रोजेक्ट्स की कोई भी कमी नहीं है। यहाँ आपको बतला दें कि आलिया की जो मेगा बजट फिल्म है यानी कि ट्रिपल आर है, वो काफ़ी ज़्यादा उसकी जो रिलीज डेट है वो सामने आ चुकी है और इससे उन्हें खासी उम्मीदें हैं। आलिया के फैंस तो यही जानना चाहते हैं कि ये फिल्म किस थीम पर तैयार की गई है, आखिर ये फिल्म क्यों अहम है। तो यहाँ आपको बता दें कि इस फिल्म के जरिए ही AliaBhatt south Indian cinema में कदम रखने जा रही हैं। इस फिल्म में AjayDevgan भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाले हैं और आपको बॉलीवुड के दो सितारे नजर आने वाले हैं, एक आलिया और दूसरे AjayDevgan. इसी के साथ ये भी पहली बार होगा कि आलिया और AjayDevgan बड़े पर्दे पर साथ-साथ में नजर आएंगे। फिल्म की कहानी सीता राम राजू और कोमराम भीम नाम के दो किरदारों के इर्द-गिर्द घूमती हुई नजर आ रही है। ये दो स्वतंत्रता सेनानियों की जिंदगी पर आधारित कहानी है, लेकिन इसका वास्तविकता से कोई भी लेना देना नहीं है क्योंकि ये एक काल्पनिक कथा होगी और इस काल्पनिक कथा को काफी ज्यादा अच्छा बनाया जा रहा है। इस फिल्म को डायरेक्ट जो कर रहे हैं वो SSRAJAMOULI कर रहे हैं। ये जान लेना जरूरी है कि यह फिल्म क्यों इतनी ज्यादा अहम है। बता दें कि इस फिल्म के जरिए AliaBhatt साउथ इंडिया सिनेमा में डेब्यू कर रही हैं। फिल्म में AjayDevgan भी होंगे। ये पहली बार होगा जब आलिया AjayDevgan के साथ बड़े पर्दे पर नजर आएंगी। इसके अलावा ये आलिया के करियर की सबसे महंगी फिल्म होने जा रही है। जहां तक फिल्म के बजट का सवाल है तो ये फिल्म साढ़े तीन सौ से चार सौ करोड़ रुपए के आसपास पर बनेगी। और बता दें कि ट्रिपल आर दो स्वतंत्रता सेनानियों यानी कि जो दो सेनानियां होंगे उन पर आधारित फिक्शनल स्टोरी होगी। फिल्म 1920 के एरा पर बेस्ड होगी। मूवी के रिलीज डेट के साथ पोस्टर भी जारी कर दिया गया है, जिसमें Jr NTR और Ramcharan का एग्रेसिव लुक देखने को मिल रहा है। मेकर्स ने मूवी का बजट जो है वो 400 करोड़ के लगभग बताया है। इस फिल्म में आलिया है बहुत ज्यादा इस फिल्म से उम्मीदें कर रही हैं। अब देखना ये होगा कि फिल्म उनकी उम्मीदों पर कितनी ज्यादा खरी उतरती है। जैसे कि आप जानते हैं कि बाहुबली जो फिल्म थी SSRAJAMOULI की, उसने कई सारे रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया था और देश में नहीं विदेश में भी उसकी, उनकी जो फिल्म थी उसने बहुत ज़्यादा तारीफें हासिल की थी। और आज भी जब टीवी पर उस फिल्म को दिखाया जाता है तो लोग बहुत ही ज़्यादा मन से उस फ़िल्म को देखते हैं। और उसके बाद SSRAJAMOULI इस फ़िल्म पर काम करने जा रहे हैं RRR में, जो कि काफ़ी बड़े बजट की मूवी है और इसमें Ramcharan, junior NTR, AjayDevgan, AliaBhatt जैसे सितारे आपको नजर आएंगे। तो उम्मीद लगा सकते हैं कि ये फिल्म कितनी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। अगर RRR का आप भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you so much. Keep watching Todez for more news.